फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे Goyal Aluminiums पे। Goyal Aluminiums के ऊपर जो एक न्यूज है वो ये है कि स्टॉक का जो फेस वैल्यू है जो कि दस रुपए है वो कन्वर्ट हो जाएगा रूपी वन में, यानी कि स्प्लिट हो रही है स्टॉक और स्प्लिट होने के बाद ये दस टुकड़े में ये विभाजित हो जाएगी, टेन स्प्लिट हो जाएगी टेन टाइम्स में, यानी कि अभी जो फेस वैल्यू इनकी है वो दस रुपए है और वो हो जाएगी एक रुपया। इसका क्या कॉन्सिक्वेंसेज होगा और इस तरह की कंपनियों में जो मैं वीडियो अभी इस वीडियो इस कंपनी के ऊपर बना रहा हूं मैं, यानी Goyal Aluminiums पे। Goyal Aluminiums एक बहुत ही छोटी कंपनी है, बहुत ही रिस्की कंपनी है और इस तरह का काम मैनेजमेंट तब करते हैं जब उन्हें अपने स्टॉक को सस्ता करना होता है। लेकिन ये स्टॉक जो है वास्तव में सस्ते तो होते नहीं है। फेस वैल्यू जो है आप यहाँ पर कम करते हो, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी अर्निंग बढ़ गई और मार्केट वैल्यू के हिसाब से आपका स्टॉक का जो पी है वो घट गया, उसको आप मैनेज कर लिए। तो इस तरह से, से थोड़ा सा थो-, जो वो निवेशक जो कि ऐसी कंपनियों में फंस सकते हैं इनफैक्ट, तो वो फंस जाते हैं। तो मैं यहाँ पर कंपनी के बारे में कंप्लीट डिटेल देना चाहता हूँ Goyal Aluminiums पे, तो आप इस वीडियो में बने रहे, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले Goyal Aluminiums के ऊपर आपको फंडामेंटल्स की जानकारी दे दूं। कंपनी जो है पांच सौ सत्ताईस करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ है, चार सौ तिरानवे पीई के ऊपर है, फोर हंड्रेड नाइंटी थ्री इसका जो है वो है प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल। तब आप ये समझ लीजिए कि पांच सौ सत्ताईस करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ चार सौ तिरानवे का पी, जबरदस्त तरीके से ये रिस्की कंपनी है। यहां पर थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन इसका चार्ट मैं आपको दिखाऊंगा, ऐसा चार्ट शायद ही आपको कहीं दिखता होगा। आरओसीई टेन परसेंट और आरओई यहां पे सेवन पॉइंट टू परसेंट है, ये दोनों फेवरेबल है। और अगर आप इंडस्ट्री पीई की बात करेंगे तो वो थर्टी फोर होता है एवरेज में। कंपनी करती क्या है तो फ्रेंड्स, अगर कंपनी करती क्या है ये देखें तो company is offering aluminium sheets, coils, sections, grills and other aluminium products. तो अल-, ये कंपनी ट्रेडिंग में यहां पर, अ, आपको, अ, नजर आ रही है। जहां तक डेटा की बात है तो आपके पास जो पब्लिकली अवेलेबल डेटा है क्वार्टरली रिजल्ट्स में सितंबर बाईस और दिसंबर बाईस, उसके बाद के केवल दो ही डेटा है। उसमें कंपनी तेईस करोड़ और उसके बाद कंपनी उन्नीस करोड़ पचासी लाख रुपए बेचते हुए नजर आई। अब इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आप देखेंगे तो ये करीब साढ़े तीन परसेंट और उसके बाद ये बढ़ के हो गया आठ परसेंट। ये दो चीज यहां पे आपको दिखेगी। प्रॉफिट बिफोर टैक्स अस्सी लाख के आसपास और उसके बाद बढ़ गया एक करोड़ बीस लाख। अब नेट प्रॉफिट भी है 79 और यहां पर इनको पचपन लाख का नेट प्रॉफिट हुआ दिसंबर दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में। तो कुल मिलाकर के क्वार्टरली जो रिजल्ट्स है कंपनी के वो आपको यहां पर केवल दो क्वार्टर का अवेलेबल है, उस आधार पे आपको निर्णय लेना पड़ेगा। अब मैं आपको बैलेंस शीट भी दिखा देता हूं। इस कंपनी का जो रिजर्व है वो इस समय है दो करोड़ उनतालीस लाख और उसके अगेंस्ट में कंपनी ने बोरोइंग की है दो करोड़ पंचानवे लाख। तो रिजर्व से ज्यादा बोरोइंग है तो, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं है, तो ये कोई कंसर्न ज्यादा नहीं है फिलहाल। एक पॉजिटिव चीज आपके सामने है कि इंटेक्ट हैं प्रमोटर्स, प्रमोटर्स यहां बने हुए हैं और वो है इकहत्तर परसेंट के आसपास। और यहाँ पर कोई एफआई भी इंटर हुए हैं पॉइंट जीरो वन या मार्च 23 के क्वार्टर में, और 28.97 यहाँ पर आपको पब्लिक नजर आ रही है। तो यहाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न कुछ ठीक ठाक यहाँ पे नजर आ रहा है। फ्रेंड्स, अब मैंने आपके सामने एक ऐसा चार्ट प्रस्तुत किया है जो शायद ही आपने कभी देखा होगा। ये है इस स्टॉक का चार्ट। लगातार ये स्टॉक ऊपर जा, जा रहा है और यहाँ पर आपको अवेलेबल है 368 पर ये अवेलेबल है, 450 के ऊपर के मल्टीपल पे। आप ये पॉइंट देखिए जहां पर कि ये स्टॉक भागना शुरू हुआ दो सौ अड़तीस रुपए से, लगातार ये स्टॉक जो है वो आपको ऊपर की तरफ जा रहा है। आपने शायद ही किसी तरह का इस तरह का कोई चार्ट देखा होगा। तो इस तरह की कंपनी इस तरह के चार्ट के साथ यहाँ पे अवेलेबल है। आप वॉल्यूम में अगर देखेंगे तो वॉल्यूम भी ठीक ठाक यहाँ पे नजर आ रही है। रिटर्न की फ्रेंड्स बात करें तो रिटर्न जो है वो कंपनी का एक हफ्ते में करीब चार परसेंट का है, एक महीने में बीस परसेंट का है और तीन महीने में नब्बे परसेंट का है, एक साल में डेढ़ सौ परसेंट का है। तो आप देख सकते हैं वाईटीडी की बेसिस पे नाइन्टी परसेंट का है। तो कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न दे दिया है और उस आधार पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब स्टॉक आपकी पहुंच से बाहर हो जाता है तो कंपनी थोड़ा सा चालाकी करती है और वो स्प्लिट ले आकर के आपको फरमाने की कोशिश करती है। यानी कि अब ये स्टॉक जो है वो हो जाएगा 368 का, डिवाइड आप 10 से कर देंगे तो ये हो जाएगा छत्तीस रुपए का। तो आपको लगेगा कि ये सस्ता है। अब फ्रेंड्स इस स्टॉक में जो रिकॉर्ड डेट है, रिकॉर्ड डेट जो है वो है 25 अप्रैल। तो 25 अप्रैल को ये स्टॉक जो है रिकॉर्ड डेट के हिसाब से स्प्लिट हो जाएगा। अब उस दिन जो भाव रहेगा, जैसे अभी तो तीन सौ अड़सठ रुपए है, तो उस दिन मान लीजिए कि तीन सौ अस्सी रुपए तक ये खींच के जाने में सफल हुआ तो अड़तीस रुपए पर ये ट्रेड करने लगेगा। तो क्या आप मानते हैं कि ये सस्ता है? स्टॉक जो है सस्ता और महंगा उसके स्टॉक के प्राइस से नहीं होता है फ्रेंड्स, ये समझ लेने की आप कोशिश करें। स्टॉक जो सस्ता और महंगा होता है उसके price to earning multiple ratio के वजह से होता है, जिसमें हम स्टॉक के मार्केट प्राइस को उसकी अर्निंग से, उसकी अर्निंग से जो भी कंपनी है उसकी अर्निंग से उसकी तुलना करते हुए हम निकालते हैं, तो उससे हमें पता चलता है कि स्टॉक का जो पी है उस स्टॉक कितना महंगा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहां पर आपको एवरेज जो पी है इस इंडस्ट्री की वो 35 है और उसके अगेंस्ट में ये 450 के ऊपर ये चल रहा है पी। आप देख चुके हैं अदानी के साथ क्या हुआ था, उनकी कंपनी के जो पीस थे वो 500, 400 इस तरह के उसमें चलते थे और अब एक ही झटके में केवल एक जो कंट्रोवर्सी आई तो जैसे ही वो कंट्रोवर्सी आई और कंपनी के स्टॉक्स जो है वो नीचे गिरने लगते हैं। अब ये काफी छोटी कंपनी है और काफी रिस्की कंपनी है Goyal Aluminiums. तो Goyal Aluminiums एक काफी रिस्की कंपनी है, या तो आपको अच्छा खासा पैसा दे सकती है या फिर आपको ये एकदम जीरो कर सकती है। तो इस हिसाब से ये जबरदस्त रिस्की कंपनी है, तो आप उस हिसाब से यहां पर फैसला लीजिएगा। तो फ्रेंड्स I hope कि Goyal Aluminiums पर आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा। इस तरह के चार्ट्स भी आ, होते हैं, शायद आपने पहली बार इस तरह के चार्ट्स भी देखे हों और इस तरह के मैनेजमेंट के एकदम जो चतुर और क्लेवर तरीके के फैसले होते हैं जिससे कि जो रिटेल निवेशक हैं उनको लगता है कि नहीं स्टॉक तो अब काफ़ी सस्ता हो गया, इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए। अब ये छत्तीस से रुपए से लेके अड़तीस रुपए के रेंज में ये स्टॉक चलेगा, तो आपको लगेगा कि अरे अब ये स्टॉक तो सस्ता हो गया, लेकिन नहीं नहीं, यहाँ पर स्टॉक सस्ता नहीं है, स्टॉक का प्राइस वही है, स्टॉक काफ़ी महंगा है, तो उस हिसाब से इसको इवेल्युएट करें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो जिसमें Goyal Aluminiums पे मैंने अपडेट किया आपको पसंद आया होगा। चैनल पर है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। Thank you so much friends.